हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी white stew की recipe जो बहुत ही डिलीशियस बनता है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। तो सबसे पहले हमें एक कुकर रख लेना है, इसमें डालेंगे हम एक कप ऑयल। ऑयल आप अब कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर लिया हमने 400 ग्राम प्याज। प्याज़ों को स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो ऑयल गर्म हो चुका है तो प्याज ऐड कर देनी है। हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है प्याज को, ब्राउन नहीं करना है क्योंकि हम white stew बना रहे हैं। अब यहाँ पर लेंगे कुछ sabut masale। वन टीस्पून लेंगे हम साबुत धनिया, तीन हरी इलायची, एक जायफल का छोटा सा टुकड़ा, एक बड़ी इलायची यानी काली वाली, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक जावित्री का छोटा सा टुकड़ा लेंगे। दस से बारह लेंगे हम काली मिर्च, चार लौंग। तो ये सभी मसाले भी हम साथ में डाल देंगे। एक तेज़पत्ता यानी बे लीव्स लेंगे और सभी को हम डाल देंगे प्याज के साथ। हल्का सा प्याज़ों को सॉफ्ट कर लेना है। तो प्याज़ों को हमने एक मिनट सॉफ्ट कर लिया। अब इसमें हम गोश्त ऐड कर देंगे। 500 ग्राम यहाँ पर हमारे पास red meat है यानी बफेलो का है ये गोश्त। और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे यानी भूनेंगे एक से डेढ़ मिनट। तो अच्छे से हमें भून लेना है इसे। अब इसमें हम पानी ऐड कर देना है एक कप गोश्त को गलने के लिए। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही क्विकली बनकर तैयार हो जाती है। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसको हमें कवर कर देना है। कवर कर कर एक सीटी हाई फ्लेम पर लेंगे। स्लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको पंद्रह मिनट पका लेना है। तो यहाँ गोश्त को हमने पंद्रह मिनट स्लो फ्लेम पर पका लिया है। अब इसको हम खोल कर देख लेंगे और चेक कर लेंगे। ये देखिए, अब चेक कर लेते हैं ये गला है या नहीं। और देखिए गोश्त अच्छे से टूट रहा है यानी ये गल चुका है। अब इसमें ऐड कर देना है हमें दही। तो फोर टेबल स्पून भरकर यहाँ मैंने दही लिया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेना है। हाई फ्लेम पर हम इसको अच्छे से भूनेंगे। तो यह मैंने थोड़ा सा कवर कर कर इसको भुना है। अब चार लाल मिर्च ऐड कर देंगे। हम स्टार्टिंग में नहीं किए क्योंकि हम white stew बना रहे हैं। अगर हम स्टार्टिंग में करते तो ये stew का कलर चेंज हो जाता। तो इस वक्त करनी है हमें ये लाल साबुत लाल मिर्च इसमें ऐड। अब अच्छे से हमने इसको भून लिया है। ऑयल सरफेस पर आ गया है ये देखिए। अब इसमें ऐड कर देनी है हाफ कप हमें ये मलाई ली है मैंने दूध के ऊपर से उतार कर। आप फ्रेश अमूल क्रीम भी ले सकते हैं और इसको डालकर भी हमें हाई फ्लेम पर बहुत अच्छे से भून लेना है।
ये देखिए ऑयल आ गया है ऊपर, क्रीम डालकर भी हमने इसको अच्छे से भुना है मतलब हमारा stew एकदम भुनकर तैयार हो चुका है। आप अगर थोड़ा ग्रेवी वाला पसंद करते तो इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं इसी तरह भुना हुआ पसंद करती हूँ। अब इसमें हम थोड़े से काजू या किशमिश ऐड कर देने हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो यहाँ मैंने किशमिश ऐड करी है और बस ये बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए आप सर्व कर लेते हैं। ये देखिए हमारा white stew बनकर तैयार हो चुका है और हमने ये बफेलो मीट से बनाया है, बहुत ही यमी बनता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करें तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। बहुत ही यमी लग रहा है। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।